नमस्कार friend, bpsc Academy YouTube channel में आप लोगों का स्वागत है। आज का जो मेरा वीडियो होने वाला है फ्रेंड, वह बुक का कंपैरिजन वीडियो होने वाला है, जिसमें हम मुख्य रूप से दो बहुत ही पॉपुलर बुक का कंपैरिजन करेंगे। पहली बुक तो है फ्रेंड lucent objective, जिसको आप लोग भली भांति परिचित होंगे और इसका मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे रिव्यू वीडियो भी डाला है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो एक बार जा कर के देख सकते हैं। और दूसरा जो वीडियो होने दूसरा जो बुक होने वाला है फ्रेंड, वह होने वाला है ghatna chakra का। तो ये दोनों बुक हैं वह लगभग लगभग अगर देखा जाए तो मार्केट में बहुत ही पॉपुलर हैं और हमेशा स्टूडेंट का यह कन्फ्यूज़न रहता है कि वह कौन से बुक को फॉलो करें। कोई उनको लूसेंट सजेस्ट करता है तो कोई उनको कहता है कि नहीं आप ghatna chakra की तरफ जाइए। तो हमेशा यह दुविधा रहती है कि हम एक बेहतर बुक का चुनाव कैसे करें और दोनों में से किस बुक को चयन करना चाहिए और दोनों में से कौन सी बुक है वह किस एग्ज़ाम के लिए बेहतर है। जैसे अगर आप बिहार दरोगा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको कौन सी बुक को रीड करना चाहिए, बीपीएससी के लिए कौन सी बुक को आपको रीड करना चाहिए, रेलवे के लिए, अदर एग्ज़ाम अगर आप किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी कर रहे हैं, तो कौन सा बुक का कहाँ पे कितना महत्व है। मैं तो कहूँगा कि दोनों बुक में कोई भी बुक ख़राब नहीं है और कोई भी बुक है जो एक दूसरे से बेहतर नहीं है। मैं कहूँगा दोनों अपने जगह बहुत ही बेहतर हैं, बस इसका जो महत्व है वो हर एक एग्ज़ाम के लिए अलग-अलग है। तो मैं आपको यही समझाऊंगा और आप पर मैं यह छोड़ दूंगा कि आप किस बुक का चुनाव करते हैं अपने अनुसार से बुक का। तो वीडियो काफ़ी मतलब इन्फॉर्मेटिव होने वाली है फ्रेंड, क्योंकि यह जो आपका वीडियो है एक बेहतर ऑब्जेक्टिव बुक के चुनाव करने में बहुत ही मदद करेगी। तो सबसे पहले फ्रेंड हम बात कर लेते हैं दोनों बुक के बेसिक्स के बारे में, उसके बाद हम इन दोनों बुक के डिफरेंसेस को देखेंगे। यह जो बुक है फ्रेंड, इसको मैं बहुत दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, अभी तो मैंने फ़िलहाल नया लिया है। तो यह बुक मैं जब रेलवे का तैयारी करता था या अदर एग्ज़ाम की तैयारी करता था, तो मैं उस जॉब से पहले तो मैं इसको यूज़ करता था और अभी भी मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ बीपीएससी के लिए। तो यह जो बुक मुख्य रूप से यूज़ की जाती है फ्रेंड, वह यूज़ की जाती है बिहार दरोगा के लिए, लोग इसको बहुत ही यूज़ करते हैं, रेलवे के लिए यूज़ करते हैं, एसएससी के लिए, बीपीएससी के लिए। और हालांकि इसमें लिखा हुआ है कि यह यूपीएससी के लिए भी काम करेगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि कोई इसको यूपीएससी के लिए यूज़ करता होगा। तो सबसे जो इसकी मुख्य खासियत है फ्रेंड, वह क्या है कि इसमें जो प्रश्न के लेवल है वह बहुत ही मतलब हाई लेवल के नहीं है और बहुत लो लेवल के नहीं है, मतलब इतना लेवल का है कि वह बिहार दरोगा तक के एग्ज़ाम को आराम से कैप्चर कर सके। तो मेरे अनुसार से जो वन डे एग्ज़ाम होता है ऑब्जेक्टिव टाइप के, जैसे बिहार दरोगा हो गया, एसएससी हो गया, रेलवे हो गया, उसके लिए यह बुक बहुत सफिशिएंट है। और जब आप तैयारी की शुरुआत करते हैं, जब आपका तैयारी शुरुआती दौर पर होता है, तो आपको ghatna chakra पूर्वावलोकन की तौर और नहीं जाना चाहिए, आपको यहीं से शुरुआत करना चाहिए। क्यों करना चाहिए फ्रेंड, मैं आपको इस बुक की कुछ खासियत बता देता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे वो सारे टॉपिक दिए हुए हैं जो इस बुक में ऑब्जेक्टिव प्रश्न के तौर पे दिए हुए हैं। तो ये लगभग लगभग आपके जो टॉपिक हैं वह लूसेंट से मैच करते हैं। तो जब आप मान लीजिए कि आप लूसेंट में कोई टॉपिक पढ़े, जैसे आपने लूसेंट में मान लीजिए सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ा, तो लूसेंट के लगभग लगभग प्रश्न है जो इसके ऑब्जेक्टिव में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो जब आप शुरुआती दौर में तैयारी कर रहे होंगे तो आप जब लूसेंट पढ़कर आएंगे और उसके बाद जब आप यहाँ से उसका याद करिएगा तो याद करने में वो बहुत आसानी होगा और आपको इस प्रकार से मेमोराइज हो जाएगा कि आप उसको कभी भूलेंगे नहीं। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि जब आप लूसेंट को पढ़ें तो उसके साथ आप इस बुक को ज़रूर पढ़ें ताकि लूसेंट का आप ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स ले सकें। और यह बुक है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। ghatna chakra में दिक्कत क्या है फ्रेंड कि यह जो आता है वह हर एक सब्जेक्ट के लिए अलग अलग आता है, इतिहास के लिए अलग आएगा, भूगोल के लिए अलग आएगा, राजनीतिक शास्त्र के लिए अलग आएगा। जैसा कि देख सकते हैं मेरे पास विज्ञान के लिए अलग है, मैंने तो सारे सब्जेक्ट का लिया है। तो इसमें क्या है फ्रेंड कि प्रश्न के जो लेवल होते हैं वह बहुत ही हाई होते हैं, जैसे बीपीएससी लेवल का होगा, यूपीपीएससी लेवल का होगा, और उसको मुख्य रूप से जो यूज करते हैं लोग वह इसी के लिए यूज करते हैं। कई लोग इसको बिहार दरोगा के लिए भी यूज करना सोच रहे होंगे। तो बिहार दरोगा के लिए मेरे अनुसार से यह जो बुक है वह यूज़ करना चाहिए। मैं यूज़ करने के लिए कभी भी अवॉइड नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि आपको पता होगा इस बार बिहार दरोगा में कंपटीशन बहुत ज़्यादा होने वाला है। तो पहले इससे काम चल जाता, लेकिन अब साथ में आपको इसको भी यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि सभी को पता चल चुका है कि इस बुक से बहुत ज़्यादा प्रश्न आते हैं और इसको उन्होंने कंप्लीट कर लिया है। तब उससे आपको एक लेवल ऊपर जाना होगा, इसको आपको यूज़ करना होगा। लेकिन इसको आपको कैसे यूज करना है, मान लीजिए आपने इसी को नहीं कंप्लीट किया, उसके डायरेक्ट आप इस बुक पर जा रहे हैं, तो पहले आप बेसिक्स को, पहले आप क्या करते हैं, पहले आप सीढ़ी का एक पदयान तो चढ़िए, उसके बाद ना दूसरा पदयान चढ़िएगा। कोई अगर आपको डायरेक्ट ghatna chakra सजेस्ट कर रहा है, ghatna chakra पूर्वावलोकन सजेस्ट कर रहा है, तो पहले आप यह देखिए कि क्या मैंने इस बुक को कंप्लीट किया है या नहीं किया है। जब आप इस बुक को बहुत अच्छे तरीक़ा से कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद ही आप इस बुक पे जाइए, क्योंकि पहले का सीखा जाता है उसके बाद ही खा सीखा जाता है। पहले आप का बेहतर तरीके से सीख लीजिए, उसके बाद आप खा सीखने की कोशिश कीजिए। तो अगर आप बिहार दरोगा के लिए इस बुक को लेना चाह रहे हैं तो बिल्कुल लीजिए, बहुत ही अच्छी बुक है। मैं आपको समझाता हूँ किस प्रकार से अच्छी है, लेकिन पहले आप लूसेंट को कंप्लीट कीजिए। लूसेंट से जो इसमें मुख्य रूप से डिफरेंस है फ्रेंड, वह क्या है मैं आपको एक बार दिखा दे रहा हूँ। पहली नंबर की लूसेंट में आपको थ्योरी देखने को लिए नहीं मिलेंगे, जैसे डायरेक्ट उसमें ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, लेकिन इसमें आपको वन लाइनर के तौर पे थोड़ा बहुत उसके बारे में थ्योरी दे दिया गया है। और इसी से रिलेटेड यहाँ पे ऑब्जेक्टिव दिए हुए हैं, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, इसी से रिलेटेड यहाँ पर ऑब्जेक्टिव दिए हुए हैं। और इस बुक की जो सबसे खास बात है फ्रेंड कि यहाँ पे ऑब्जेक्टिव दिया हुआ रहता है और नीचे इसका डिस्क्रिप्टिव हल्का दिया हुआ रहता है, जिससे मान लीजिए कि अब हमें जैसा कि यह प्रश्न है रॉबर्ट ब्रूस फुट एक थे, तो रॉबर्ट ब्रूस फुट ए और बी दिया हुआ है, भूगर्भी वैज्ञानिक भी थे और पुरातात्विक भी थे। तो अब हमारे मन में यह जरूर सवाल उठेगा कि रॉबर्ट ब्रूस फुट के बारे में जाने, थोड़ा बहुत उनके अगल बगल के प्रश्नों को जाने, तो यहाँ पे आप देख करके अगल बगल के प्रश्नों को सोल्व कर सकते हैं। और यह जो मुख्य रूप से हेल्प करता है फ्रेंड, बीपीएससी में हेल्प करता है, क्योंकि बीपीएससी आपको पता होगा एक ट्रेंड फॉलो करता है। जैसे अगर मान लीजिए कि वह बिहार के चंपारण सत्याग्रह से प्रश्न पूछ रहा है या वह पूछ रहा है वीर कुंवर सिंह से प्रश्न पूछ रहा है, तो ऐसा नहीं है कि वह अगली बार वीर कुंवर सिंह से प्रश्न नहीं पूछेगा, अगली बार भी वह वीर कुंवर सिंह से प्रश्न पूछेगा। तो वहाँ पे यह बुक आपको काफ़ी मदद करेंगे। और बीपीएससी में तो मैं देखता हूँ कि इससे डायरेक्ट टू डायरेक्ट प्रश्न प्रिंटेड रहते हैं। तो अगर कोई मान लीजिए प्रश्न आप पढ़ रहे हैं तो उसके नीचे के जो सारांश है ना इसका, वह बहुत ही सिंपल और बहुत ही मतलब इन्फॉर्मेटिव होते हैं, बहुत अच्छा इसका मुझे सारांश लगता है। तो यह बुक वहाँ पे आपका बहुत मदद कर सकता है। तो कुल मिलाकर फ्रेंड मैं इस वीडियो में इतना ही कहना चाहूँगा कि अगर आप बीपीएससी की भी तैयारी कर रहे हैं तो शुरुआती चरण आपका यही होना चाहिए, इसके बाद आप इस पे मूव कीजिए। यह बुक निश्चित तौर पर बहुत बेहतर है और दोनों बुक का कोई कंपेरिजन नहीं है फ्रेंड, दोनों बुक अपने अपने जगह पर बहुत बेहतर है। तो कुल मिलाकर मैं अपने एक मिनट में अपने बात को फिर से रखना चाहूँगा। अगर आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं या अगर अदर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें जीके का बहुत ज़्यादा लेवल हाई नहीं है, तो आपको lucent objective से निश्चित तौर पर काम हो जाएगा और बहुत ही इसको जल्दी तैयार किया जा सकता है। कम समय में अगर आपको बेहतर करना है, जैसे अभी से भी अगर आपको सिर्फ और सिर्फ बीपीएससी पर फोकस करना है और बहुत कम आपने पढ़ा है, तो आप इस बुक को रीड कीजिए। अगर आपकी तैयारी बहुत बेहतर है और आप अच्छे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सेवा की तैयारी कर रहे हैं, तो आप इस बुक की तैयारी कीजिए। बिहार दरोगा के लिए भी इस बुक की तैयारी कर सकते हैं अगर आपको यह बुक कंप्लीट हो गया हो तो। यह बुक उससे निश्चित तौर पर बहुत अच्छे तरीक़ा से लिखा हुआ है, ऑब्जेक्टिव को डिस्क्राइब किया है, सारे चीज़ें इसमें बढ़िया हैं, लेकिन इसमें प्रश्नों की संख्या ज़्यादा है और इसमें आपको समय बहुत ज़्यादा देना पड़ेगा। तो अगर आपके पास समय है, चीज़ों को आपने पहले बेहतर से तैयार कर लिया है, तो आप इस बुक की ओर जा सकते हैं। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। और एक मेरा सेकंड चैनल भी है, अगर आप उसको सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करके उसको प्यार दे सकते हैं। टेक केयर, धन्यवाद, बाय बाय।